नजायते म्रियते वा कईदाच पिन्नायं भूत्वा भवितावान भूयह अजोनित्यह शाश्वतोयं पुराणों नहन्यते हन्यमाने शरीरे यहें आत्मा किसी काल में भी न तुझ नमता है और न मरता ही है तथा यहें न उत्पन होकर फिर होने वाला ही है क्योंकि यह अजन्मा, नित्य, सनातन और पुरातन है शरी के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता वेदा विनाशिनम नित्यम् यहें नम्जामा व्यययं कथम सपुरुशह पार्थ कम्खात यति हन्तिकम् हें पृथा पुत्र अर्जुन जो पुरुश इस आत्मा को नाश्रहित, नित्य, अजन्मा और अव्यययं जानता है वे पुरुश कैसे किसको मरवाता है और कैसे किसको मारता है वासामसी जीर्णानि अथा विहाय नवानी ग्रिहनाती नरो पराणी तथा शरीरानी विहाय जीर्णा अन्यन्यानी सैयाते नवानी देह जैसे मनुष पुराने वस्त्रों का त्याह कर दूसरे नए वस्त्रों को ग्रहन करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीरों को त्याह कर दूसरे नए शरीरों को प्राप्त होता है नेनम् चिन्दन्तिशस्त्राणी नेनम् दहतिपावकह नचैनम् क्लेदयन्त्यापो नशोष्यतिमारुतह इस आत्मा को शस्त्र नहीं काट सकते इसको आग नहीं जला सकते इसको जल नहीं गला सकता और वायू नहीं सुखा सकता अच्छे द्योयम दायोयम अक्लेद्यू अशोष्य एवच नेत्यह सर्वगतह स्थान और चलोयम सनातन क्योंकि यह आत्मा अच्छेद्य है यह आत्मा अदाय है अक्लेद्य और निसंद्य अशोष्य है तथा यह आत्मा नित्य, सर्वव्यापी, अचर, स्थर रहने वाला और सनातन है यह आत्मा अच्छेद्य है अच्छेद्य पिरद्य और चलोयम स्थर रहने अच्छेद्य नित्योष्य है तढ क्या एवची नेगनोग्याइ झाल